Hello friends, Gori stitching Kanha ji dress channel में आपका स्वागत है। ये देखिए मैंने गणेश जी का ये crochet से मुंह बनाया है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम एक नोट लगाएंगे। ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच, ये देखिए हमने पांच चैन बना ली है। और जो ये लास्ट वाली चैन है इसमें जाकर ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम छोटा सा होल बनाएंगे। ये देखिए, एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और इसी होल में डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक हमारी तीन की चैन हो गई और एक डबल क्रोशिया, तो दो हो गए। और ये तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया। ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारे चैनल पर नए हो वे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये देखिए फ्रेंड्स, इस होल में हम फोर्टीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी चौदह डबल क्रोशिया हम इसमें बनाएंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें चौदह डबल क्रोशिया बना लिए हैं। देखिए फिर से हम तीन चैन लेंगे और ये देखिए इसी होल में हम एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चैन में हम, ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हर एक होल में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, और इस राउंड को हम इसी तरह से पूरा करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में राधे राधे ज़रूर लिखें। देखिए ये दूसरी रो भी हम इसी तरह से पूरी कर लेंगे। फिर से हम तीन चैन बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और फिर ये देखिए एक डबल क्रोशिया बनाया हमने और ये दो डबल क्रोशिया हो गए। फिर नेक्स्ट चैन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट में हम, ये देखिए फ्रेंड्स, ये एक हमने बनाया पहले, फिर नेक्स्ट चैन में दो डबल क्रोशिया बनाए, फिर एक, फिर इसी चैन में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक चैन में एक डबल क्रोशिया बनाया है, उससे नेक्स्ट में दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से इस रो को भी हम पूरा कर लेंगे।
देखिए ये तीसरी रो भी हमने इसी तरह से पूरी कर ली है। अब हम गणेश जी के कान बनाएंगे पहले। ये देखिए फ्रेंड्स, एक दो तीन, तीन चैन ली और इसी चैन में हम एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर इसमें एक और डबल क्रोशिया, एक चैन में दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। सात चैन में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे तो टोटल हमारे चौदह डबल क्रोशिया हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, एक चैन में दो डबल क्रोशिया बनाने हैं और कुल हमें सात चैन में बनाने हैं तो हमारे कुल मिलाकर चौदह डबल क्रोशिया हो जाएंगे। आप इसे कहीं पर भी, जैसे बेबी की जर्सी वगैरह बनाते हैं उन पर भी लगा सकते हैं, आपका जहां मन करे। डेकोरेशन के लिए भी आप इसे लगा सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हो गए हमारे। अब हम एक चैन लेंगे, ये देखिए फ्रेंड्स, और इसको ऐसे पलट लेंगे। फिर इसी चैन में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में एक और सिंगल क्रोशिया। देखिए फ्रेंड्स, हर एक चैन में इसी तरह से एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस रो को हम इसी तरह से पूरा करेंगे। चौदह डबल क्रोशिया है तो चौदह सिंगल क्रोशिया बना लिए हमने। ये जो है गणेश जी का एक कान बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, देखिए धागे को हम पीछे की तरफ इस तरह से करके कट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो है ये एक कान बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए अब हम कान्हा जी का, गणेश जी का मुकुट बनाएंगे। ये देखिए तीन चैन छोड़ने के बाद चौथी चैन में हम देखिए इस तरह से क्रोशिया हुक को डालेंगे। तीन चैन छोड़ी और चौथी चैन में हम इस तरह से देखिए एक दो और ये तीन, तीन चैन बना ली है। और ये देखिए फिर नेक्स्ट चैन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे तीन हो गए।
चार डबल क्रोशिया और ये पांच डबल क्रोशिया। देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे, एट। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम देखिए हमने पलट लिया है और फिर नेक्स्ट चैन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक एक करके हम कोने पर हमने एक एक चैन छोड़ी और दूसरी चैन में सिंगल क्रोशिया बनाया है। ये देखिए हमने आठ डबल क्रोशिया लिए थे और हम इनके ऊपर छः सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, फिर से हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए पहली चैन छोड़ी और दूसरी चैन में हम बिना कोई चैन लिए इस तरह से देखिए फ्रेंड्स एक एक सिंगल क्रोशिया छोड़ेंगे। ये देखिए, तो इस तरह से हमारा जो है ये मुकुट घटता हुआ बनता चला आएगा। देखिए फ्रेंड्स, फिर से पलट लेंगे। ये देखिए हर बार एक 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 इधर और एक इधर सिंगल क्रोशिया हमें छोड़ना है। देखिए फिर से इसी तरह पलट कर बनाएंगे। दोनों तरफ एक एक घटाते हुए इस तरह जो है हमारी गणेश जी का मुकुट तैयार हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, और लास्ट में जो बीच का है ये देखिए इस तरह से हम एक सिंगल क्रोशिया बनाकर उनको कट कर लेंगे। ये देखिए हमारे कान्हा जी का जो सॉरी गणेश जी का जो है ये मुकुट तैयार हो गया है। जैसे हमने ये कान बनाया है इसी तरह से हम गणेश जी का दूसरा कान बनाएंगे। तीन चैन छोड़ने के बाद चौथी चैन में हम ये देखिए फ्रेंड्स एक, ये देखिए एक दो तीन, ये चौथी चैन में क्रोशिया हुक को डालेंगे और इसी तरह से जो है सात चैन में हम चौदह डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी एक चैन में दो बार। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से जैसे हमने ये कान बनाया है उसी तरह से हम इस कान को भी बना लेते हैं। चलिए बनाते हैं, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए मैंने जो है गणेश जी के दोनों कान बनाकर तैयार कर लिया है और ये मुकुट हो गया। ये देखिए गणेश जी का हम जो है अब यहाँ पर मुंह बनाएंगे।
ये देखिए इस तरह से जो ये हमारे चौदह डबल क्रोशिया बनाए हैं हमने। देखिए फ्रेंड्स, जो शुरू में हमने चौदह डबल क्रोशिया बनाए थे, इस तरह से देखिए फंदे को उठाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, एक चैन ली इस तरह से, शुरू में हमने दो चैन लेकर फिर नेक्स्ट जो है देखिए इस तरह से नेक्स्ट डबल क्रोशिया में इस तरह से फंदा उठाएंगे और एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हर एक डबल क्रोशिया में हमें इसी तरह से फंदा उठाना है और चौदह फोर्टीन सिंगल क्रोशिया बनाने हैं इसी तरह से। देखिए चारों तरफ इसी तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, चौदह डबल क्रोशिया बना लेंगे हम हर एक चैन में इसी तरह से, सिंगल crochet सॉरी। देखिए फ्रेंड्स, चौदह सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हम देखिए ये हमारे चौदह सिंगल क्रोशिया पूरे हो गए। अब हम इसी तरह से फिर एक चैन लेंगे और नेक्स्ट चैन में डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस रो को भी हम इसी चौदह के ऊपर चौदह ही सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, चौदह सिंगल क्रोशिया के ऊपर चौदह सिंगल क्रोशिया बनाकर हमें इसी तरह से रो को पूरा करेंगे। आठ रो हमें इसी तरह से पूरी करनी है। सिंगल क्रोशिया चौदह सिंगल क्रोशिया के ऊपर चौदह सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, आठ रो पूरी कर लेंगे और उसके बाद हर एक रो में हम एक एक सिंगल क्रोशिया घटाते जाएंगे और इसी तरह से सूंड को लंबा करेंगे। आठ सिंगल क्रोशिया की लाइन पूरी करने के बाद हम एक सिंगल क्रोशिया हर एक रो में घटाते हुए जाएंगे तो हमारा सूंड जो है इस तरह से घटता हुआ चला आएगा। अगर आपको छोटा बनाना है तो उसके लिए आप रो कम कर सकते हैं, आठ की जगह छः रो बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है ये पूरा कर लिया है। और जो ये देखिए फ्रेंड्स, गणेश जी की आंख बनाई है मैंने। ये देखिए आठ रो मैंने सिंगल क्रोशिया की पूरी कर ली है और उसके बाद मैंने हर एक रो में एक एक सिंगल क्रोशिया घटाते हुए इस तरह से जो है ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है। और ये देखिए मैंने जो है गणेश जी की आंख बनाई है। इसमें मैंने आठ डबल क्रोशिया छोड़ने के बाद सेंटर में से दो बार सिंगल क्रोशिया कर दिया है और उसके बाद आठ रो मैंने डबल क्रोशिया की। ये देखिए आठ जो है मैंने डबल क्रोशिया छोड़ने के बाद दूसरी आंख बनाई है। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये देखिए आठ डबल क्रोशिया छोड़ने के बाद सेंटर में दोनों तरफ आँख बना दी है ये काले रंग की ऊन से। दो बार क्रोशिया को निकाल कर ये देखिए, और ये गणेश जी के हैं जो दांत बनाए हैं मैंने। देखिए ये देखिए सूंड को इस तरह से नीचे की तरफ कर कर हम एडजस्ट कर कर यहाँ पर देखेंगे गणेश जी का दांत एक तो मैंने बना दिया है। ये देखिए यहाँ पर सेंटर में क्रोशिया हुक को डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, और सफ़ेद कलर की ऊन से हम यहाँ पर एक दांत बनाकर आपको दिखाएंगे। ये देखिए इस तरह से एक नोट लगा ली हमने, दो तीन चार। ये देखिए चार चैन लेने के बाद एक चैन और लेंगे हम, पांच इसमें डालेंगे और इस तरह से स्लिप stitch करेंगे। फिर नेक्स्ट चैन में डालेंगे, एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर नेक्स्ट में एक और सिंगल क्रोशिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसमें भी हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। और जहाँ से हमने देखिए फंदा निकाला था वहाँ पर एक और डालकर सिंगल क्रोशिया से इसको बंद करेंगे और उनको कट कर लेंगे। ये देखिए हमारा जो गणेश जी का है जो दांत बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप इसे किसी भी कलर की ऊन से और इसको आप अपने अकॉर्डिंग डेकोरेट भी कर सकते हैं। आप चाहे इन पर जैसे मुकुट है उस पर आप डेकोरेशन भी कर सकते हैं। हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.